भेलाटाड़ वीआईपी कॉलोनी में ग्यारह हज़ार वोल्ट का तार लटक रहा है और साथ ही साथ 440 वोल्ट के तार भी लटक रहे हैं। आप मेरे पीछे ठीक यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो पोल है, फिलहाल तो ये पोल भी जर्जर स्थिति में है और यहाँ पर हम देख सकते हैं कि 11000 वोल्ट का एक तार लटक रहा है। ये समस्या अभी हाल फिलहाल की नहीं बल्कि पिछले कुछ दिनों से यहाँ पर देखने को मिल रही थी, लेकिन अभी दो से चार दिन के पहले जब तेज़ बारिश हुई तो स्थिति और जर्जर हो गई और ऐसे में आसपास के रहने वाले लोग काफ़ी भयभीत हो गए हैं। उन्होंने बताया कि इस मामले में कंप्लेन भी किया गया लेकिन कोई एक्शन नहीं लिया गया जो आसपास में लोग रह रहे हैं। आइए हम उनसे बातचीत करते हैं और जानते हैं कि कब से ये समस्या है, क्या इसके बारे में कंप्लेन किया गया है कि नहीं और अब तक आखिर क्यों कोई सुनवाई नहीं हुई, क्यों इसे नज़रअंदाज किया जा रहा है। कुछ कॉलोनी के लोग हैं, हम उनसे बातचीत करते हैं और जानते हैं। आप बताइए सर कि यहाँ पे कब से ये समस्या है और क्या परेशानी हो रही है इससे आप लोगों को?
देखिए, मैं वीआईपी कॉलोनी भेलाटाड़ से अमरनाथ चौधरी बोल रहा हूँ। यहाँ पर यह समस्या मैं करीब पाँच छः माह से देख रहा हूँ कि लंबा दूरी तक तार लटका हुआ है और इसके लिए कितना बार हम लोगों ने कंप्लेन भी किया। एक बार ऐसा भी हुआ कि तार दो तार टूट के नीचे ज़मीन में लटक गया, तो जल्दी में आनन फानन में हम लोगों ने <clears throat> complain ये कहते हुए किया कि जल्दी से किसी को आदमी भेजिए, नहीं तो कोई भी आदमी या जानवर इसमें सटकर मर सकता है। तो ऐसा स्थिति में दो आदमी आए, आने के बाद लाइन कटवा दिए। हम लोगों ने बताया कि इनको बनाइए, बोले कि नहीं थोड़ा सा डेंजरस चीज़ है, एक कॉम्प्लिकेटेड केस है, हम इस, मैं इसको तुरंत नहीं सुधार सकता हूँ। और उस तार को उठा के बगल के बाउंड्री में डाल दिया गया और उन लोग व्यक्ति लौट गए। फिर हम लोगों ने कुछ दो चार आदमी कंप्लेन पर कंप्लेन जाता रहा, तो शाम में आदमी आए और वो दोनों तार को आपस में किसी तीसरा तार का लपेट कर जोड़ दिए। मैंने भी सवाल किया कि ये कितना दिन चलेगा, आप लपेट रहे हैं, अगर फिर टूट गया तो फिर किसी की जान जा सकती है। उन्होंने उस पर मिस्त्री ने बताया कि नहीं नहीं सर, हम लोग बढ़िया से लपेट दे रहे हैं, नहीं कुछ होगा। लेकिन तार अभी भी जर्जर स्थिति में है, तार लटका हुआ है। और सबसे बड़ी बात है कि जो तार का सहारा से पौल है, वो पौल बिल्कुल टूट चुका है, एक जगह से पौल टूट चुका है और पौल में जो दोनों साइड से एंगल है, वो एंगल उस टूटा हुआ भाग को पकड़ कर रखा है। अगर एंगल थोड़ा सा हट जाए तो, तो वो पौल आधा टूट के नीचे गिर जाएगा, उसके साथ नीचे तार भी आ जाएगा। और जितना फेज वीआईपी कॉलोनी में चल रहा है वो सारे फेज का तार नीचे आके गिरेंगे, इसमें किसी की भी मौत हो सकती है।
छोटे से व्यू में मत लीजिए, माइनर नहीं है, सीरियस चीज़ है। हो सकता है कभी कोई बच्चे के, के आने जाने में गिर जाए बॉडी पे, अगर किसी का थोड़ा सा पुश हुआ तो इतना बड़ा पोल गिरेगा तो उसका तो डेथ होना निश्चित है। इसलिए बिजली को से खिलवाड़ करना नहीं है, इसको जितना जल्दी हो एक्शन लिया जाए और इसको ठीक किया जाए, क्योंकि हमारे कॉलोनी में बच्चे भी रहते हैं।
तो कहीं ना कहीं आसपास के लोग जितने रह रहे हैं उनके अंदर एक डर होगा जो इस रास्ते से गुजरते हैं।
सभी के अंदर डर है, पर मेन बात है कि बोला गया, कंप्लेन तो किया गया है, अब इसका जल्दी से जल्दी सुनवाई हो, वो बेटर होगा।
एरिया मोस्टली आपका भेलाटांड़ पड़ता है, वीआईपी कॉलोनी भेलाटांड़, ठीक है। तो यहाँ हम लोग विगत हम मेरा तो करीब करीब लगता है कि बाईस साल तेईस साल हो गया है यहाँ पर आए हुए। तो अभी जो स्थिति है तो आप देख ही रहे हैं, इसके पहले रोड को लेकर के स्थिति बहुत नारकीय था, बंद कर दी था, तो अभी कुछ सुधार हुआ, उसमें रोड वगैरह बना। लेकिन आप अभी पेपर में तुरंत अभी एक बात हुआ था कि अभी एक्सीडेंटल पोजीशन में पहुंच गए थे हम लोग, काफ़ी भीषण एक्सीडेंट हो जाता। ये तार जो है ये बिल्कुल पोल जर्जर अवस्था में है और ये नीचे झूल रहा है। और ये यहाँ ग्यारह हज़ार का वोल्ट, ये वोल्ट का ता वायर जो है वो क्रॉस किए हुए हैं। और यह कॉलोनी में आप देख रहे हैं कि बच्चा लोग निकलते रहता है, साइकिल चला रहा है, सब कुछ में सब लोग बिजी है। और वैसी स्थिति में अगर कोई वो तार गिर जाए और बरसात के सीजन में तो कितना भयावह होगा। तो इसी को लेकर के मंथन चल रहा था, तो बिजली विभाग से हम लोगों ने कंप्लेन किया, तो वो लोग आए और वो ऐसे ही उसको खींच करके बना करके छोड़ के चले गए हैं। वो टेम्पोरेरी फेज है वो, इसमें पोल को मरम्मत करना होगा, नया पोल को दुरुस्त करना होगा। और, और, और ये सारा ये सात नंबर आठ नंबर ये पूरा एरिया ही आप ले लीजिए वीआईपी कॉलोनी का, ये पूरा इस मामले में बिल्कुल एकदम जीर्ण शीर्ण अवस्था में है। तो जो लाइन है, पोल है, ये पूरा आपको ठीक करवाना है इसको, और तब जा कर के ये दुरुस्त होगा। एक भी पोल हम लोग का आप देख लीजिए, स्ट्रीट लाइट भी नहीं जलता है, और पोल तो जो लगा हुआ है राम भरोसे चल रहा है। पोल का अभी आगे हम लोगों ने पहले भी इसको लिख चुका है कि यहाँ पर पोल का ज़रूरत है, तो ये चीज़ अभी तक नहीं हुआ। छः सात पोल अभी लगना है, और सारा पोल जो है वो आप पेड़ से बांधा हुआ है, और ये जो पोल है वो सही लाइन में नहीं लगा हुआ है, ये बिल्कुल जैसे तैसे इसको लगा दिया गया है। तो ये हमेशा हमेशा दुर्घटना को निमंत्रण देता है।
वीआईपी कॉलोनी भेलाटांड़ गली नंबर सात में हम लोग यहाँ रहते हैं और यहाँ बिजली की समस्या बहुत दिनों से है। ये कई बार यहाँ पर आग लग चुकी है इसमें ट्रांसफार्मर में और ये तार जैसे तैसे झूला हुआ है, वो तार से सट करके कई बार टूट कर गिर गया है। इसको अभी फ़िलहाल हम लोग बनवाए तो ये दुर्घटना को आमंत्रण देता है। तो हम लोग <clears throat> GM साहब को एक आवेदन दिए हुए हैं अभी विगत यही सोमवार को चौदह अगस्त को। तो इस पर अभी कार्रवाई नहीं हुई है।
आपने सुना, इन लोगों ने बताया कि इसके बारे में इन्होंने लिखित शिकायत दी, लेकिन सिर्फ आश्वासन मिला। बीच में आकर कुछ कर्मियों की ओर से खानापूर्ति भी की गई, लेकिन एक सही इस पर एक्शन नहीं लिया गया।
दो तारों को एक तीसरे कमजोर तार से जोड़ने का प्रयास किया गया, ये कहकर काम को टाल दिया गया, ये काफ़ी डेंजर है। लेकिन डेंजर तो फिलहाल स्थिति यहाँ पर है, ऐसी स्थिति है कि यहाँ से आसपास में जाने वाले लोगों के अंदर डर है, जो छोटे छोटे बच्चे यहाँ कॉलोनी में काफ़ी ज़्यादा हैं उनके अंदर डर है। और सबसे खास बात यह है कि इस पूरे वीआईपी कॉलोनी में जितनी भी तारें हैं ये तमाम तारें लटक रही हैं। ये एक ग्यारह हज़ार वोल्ट की जो तार है उसकी स्थिति अभी काफ़ी भयावह है, लेकिन अगर हम बाकी हर एक तार की बात करें तो सभी जर्जर स्थिति में है। तो कहीं ना कहीं बिजली विभाग की ओर से अनदेखा किया जा रहा है, लापरवाही बढ़ती जा रही है, जो कि कभी भी एक बड़े हादसे को न्योता दे सकती है। अब देखते हैं कि कब तक इस पर एक्शन लिया जाता है और एक सही फैसला लिया जाता है, क्योंकि जिस प्रकार से यहाँ पर तार लटक रहा है, अगर कोई हादसा हो जाए तो शायद इसके जिम्मेवार कहीं ना कहीं पूरी सीधे तौर पर बिजली विभाग होगी और बाद में केवल आश्वासन देखने को मिलेगा। अब देखते हैं कि कब तक क्या इस मामले पर विभाग की ओर से कोई कार्रवाई की जाती है, एक्शन लिया जाता है और यहाँ के लोगों के अंदर जो डर और भय की स्थिति है उसमें राहत मिल पाती है। इस तरह के तमाम अपडेट्स हम आप तक पहुँचाते रहेंगे अपने सहयोगी संतोष के साथ। Shambhavi Singh, the news post, Dhanbad.